नमस्ते, इस वीडियो में हम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम Indian Independence Struggle के बारे में पढ़ेंगे। यह इस पाठ का दूसरा अध्याय है। इस पाठ में हम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के बारे में सीख रहे हैं। इस अध्याय में हम राष्ट्रीय आंदोलनों के संगठन के बारे में सीखेंगे। पिछले वीडियो में हमने 1857 के विद्रोह के बारे में पढ़ा था। उसमें हमने सीखा 1857 के विद्रोह के कारण, 1857 के विद्रोह की घटनाएं, ईस्ट इंडिया कंपनी ने विद्रोह को कैसे रोका और उस विद्रोह के नतीजे। इस अध्याय में हम पढ़ेंगे भारत में राष्ट्रवाद का उदय, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के मध्यमार्गी व परिवर्तनवादी वर्षों के बारे में, बंगाल विभाजन, 1900 से 1920 की भारतीय राजनीति और महात्मा गांधी के आगमन के बारे में। भूमिका। 1857 के विद्रोह के बाद वाले वर्षों में लोग एक अहम सवाल के बारे में सोच रहे थे, यह देश क्या है और किसके लिए है? इसका जवाब धीरे-धीरे इस रूप में सामने आया, भारत का मतलब है यहाँ की जनता। इस देश और इसके संसाधन और इसकी सारी व्यवस्था उन सभी के लिए होनी चाहिए। लोगों को यह एहसास हुआ कि अंग्रेज भारत के संसाधनों व लोगों पर कब्जा जमाए हुए हैं और उनके नियंत्रण को खत्म करना भारतीयों के लिए आवश्यक है। भारत में राष्ट्रवाद का उदय। 1870 और 1880 के दशकों में बने राजनीतिक संगठनों में यह चेतना और गहरी हो चुकी थी। पूना सार्वजनिक सभा, इंडियन एसोसिएशन, मद्रास महाजन सभा, बॉम्बे रेसिडेंसी एसोसिएशन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आदि इस तरह के प्रमुख संगठन थे। इस समय ब्रिटिश शासन के प्रति असंतोष और ज्यादा बढ़ा। आर्म्स एक्ट व वर्नाक्युलर एक्ट के लागू होने और इल्बर्ट बिल के वापस ले लिए जाने से भारत में अंग्रेजों के असली रवैया का पता चला। इस सब के वजह से पढ़े लिखे भारतीयों को एक अखिल भारतीय संगठन की जरूरत महसूस हुई।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस मध्यमार्गी वर्ष 1885 में देश भर से बहत्तर प्रतिनिधियों ने मुंबई में सभा करके भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की। उसके प्रारंभिक नेता थे दादा भाई नौरोजी, फिरोज शाह मेहता, बदरुद्दीन तैयबजी, डब्ल्यू सी बनर्जी, सुरेंद्रनाथ बनर्जी, रोमेश चंद्र दत्त, एस सुब्रमण्यम अय्यर आदि। अपने पहले बीस सालों में कांग्रेस ने सरकार व शासन में भारतीयों को और ज़्यादा जगह दिए जाने के लिए आवाज़ उठाई। उन सालों में कांग्रेस ने कई आर्थिक मुद्दे भी उठाए। कांग्रेस के शुरुआती नेता मध्यमार्गी थे। उन्होंने अखबार निकाले, ब्रिटिश शासन की निंदा करते हुए भाषण दिए, लेकिन उनका मानना था कि अंग्रेज़ उनकी न्याय संगत मांगे पूरी करेंगे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस परिवर्तनवादी वर्ष 1890 के बाद लोगों ने निवेदन की राजनीति की आलोचना की और आत्मनिर्भर तथा रचनात्मक कामों को महत्व दिया। बंगाल, पंजाब और महाराष्ट्र में बिपिन चंद्र पाल, बाल गंगाधर तिलक और लाला लाजपत राय जैसे नेता ज़्यादा परिवर्तनवादी उद्देश्य और पद्धतियों के अनुरूप काम करने लगे थे। उनका मानना था कि लोगों को अपने ताकत पर भरोसा करना चाहिए, उन्हें स्वराज के लिए लड़ना चाहिए। तिलक ने नारा दिया, स्वतंत्रता मेरी जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। बंगाल विभाजन 1905 में वायसराय कर्जन ने बंगाल का विभाजन कर दिया। अंग्रेज़ों का कहना था कि प्रशासकीय सुविधा को ध्यान रखते हुए बंगाल का बंटवारा करना ज़रूरी था। पूर्वी बंगाल को अलग करने के पीछे अंग्रेज़ों का मुख्य उद्देश्य ये रहा होगा कि बंगाली राजनेताओं के प्रभाव पर अंकुश लगाना और बंगाली जनता को बांट देना। बंगाल के विभाजन से देश भर में गुस्से की लहर फैल गई। मध्यमार्गी और परिवर्तनवादी कांग्रेस के सभी धड़ों ने इसका विरोध किया। विशाल जनसभाओं का आयोजन किया गया और जुलूस निकाले गए। जन प्रतिरोध के नए रास्ते ढूंढे गए। इससे जो संघर्ष उपजा, उसे स्वदेशी आंदोलन के नाम से जाना जाता है।
आंध्र के डेल्टा इलाके में इसे वंदे मातरम आंदोलन के नाम से जाना जाता है। स्वदेशी आंदोलन ने ब्रिटिश शासन का विरोध किया और स्वयं सहायता, स्वदेशी उद्यमों, राष्ट्रीय शिक्षा और भारतीय भाषा का उपयोग को बढ़ावा दिया। कुछ लोग ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने के लिए क्रांतिकारी हिंसा के समर्थक थे। 1900 से 1920 की भारतीय राजनीति। 1906 में मुस्लिमों ने ढाका में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का गठन किया। लीग ने बंगाल विभाजन का समर्थन किया। लीग ने मुस्लिमों के लिए अलग निर्वाचकों की व्यवस्था की मांग की। 1907 में कांग्रेस टूट गई। मध्यमार्गी धड़ा बहिष्कार की राजनीति के विरुद्ध था। उनका मानना था कि इसके लिए बल प्रयोग की जरूरत होती है, जो कि सही नहीं है। टूटने के बाद कांग्रेस पर मध्यमार्गी का दबदबा बन गया, जबकि तिलक के अनुयायी बाहर से काम करने लगे। दिसंबर 1915 में दोनों खेमों में एक बार फिर एकता स्थापित हुई। अगले साल कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच ऐतिहासिक लखनऊ समझौता हुआ और दोनों संगठनों ने देश में प्रतिनिधिक सरकार का गठन के लिए मिलकर काम करने का फैसला किया। जनराष्ट्रवाद का उदय। 1919 के बाद अंग्रेजों के खिलाफ चल रहा संघर्ष जन आंदोलन में तब्दील होने लगा। किसान, आदिवासी, विद्यार्थी और महिलाएं बड़ी संख्या में इस आंदोलन से जुड़ते गए। कई बार औद्योगिक मजदूरों ने भी आंदोलन में योगदान दिया। 20 के दशक से कुछ खास व्यावसायिक समूह भी कांग्रेस को सक्रिय समर्थन देने लगे थे। प्रथम विश्व युद्ध ने भारत की आर्थिक और राजनीतिक स्थिति में परिवर्तन लाया। सरकार ने निजी आय और व्यावसायिक मुनाफे पर कर बढ़ा दिया। सैन्य व्यय के वृद्धि के कारण महंगाई बढ़ी, जिसने आम आदमी की जिंदगी मुश्किल कर दी। व्यावसायिक समूह ने युद्ध में बेहिसाब मुनाफा कमाया। युद्ध की खातिर गांवों में सिपाहियों की भर्ती के लिए दबाव डाला गया। 1917 में रूस में हुई क्रांति का असर भारतीय राष्ट्रवादियों पर पड़ा।
महात्मा गांधी का आगमन। इन्हीं हालात में महात्मा गांधी एक राजनेता के रूप में सामने आए। गांधी जी 46 वर्ष की उम्र में 1915 में दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे। वे वहां पर नस्ल भेदी पाबंदियों के खिलाफ अहिंसक आंदोलन चला रहे थे और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उनकी अच्छी मान्यता थी। लोग उनका आदर करते थे। उन्होंने पहले साल पूरे भारत का दौरा किया, जिस दौरान वे यहाँ के लोगों, उनकी ज़रूरतों और हालात को समझे। उनके शुरुआती प्रयास चंपारण, खेड़ा और अहमदाबाद के स्थानीय आंदोलनों के रूप में सामने आए। इन आंदोलनों के माध्यम से उनकी राजेंद्र प्रसाद और वल्लभ भाई पटेल से मुलाकात हुई। अब हम इस अध्याय में उपयोग किए गए कुछ शब्दों का अर्थ समझेंगे। आर्म्स एक्ट 1878 में आर्म्स एक्ट पारित किया गया, जिसके ज़रिए भारतीयों द्वारा अपने पास हथियार रखने का अधिकार छीन लिया गया। वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट उसी साल वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट भी पारित किया गया, जिससे सरकार की आलोचना करने वाले अखबारों की प्रिंटिंग प्रेस की सारी संपत्ति को जब्त किया जा सकता था। इल्बर्ट बिल अठारह में सरकार ने इल्बर्ट बिल लागू करने का प्रयास किया। इसको लेकर काफ़ी हंगामा हुआ। इस विधेयक में प्रावधान किया गया था कि भारतीय न्यायाधीश भी ब्रिटिश या यूरोपीय व्यक्तियों पर मुकदमा चला सकते हैं। क्रांतिकारी हिंसा, समाज में आमूल बदलाव लाने के लिए हिंसा का उपयोग करना। प्रथम विश्व युद्ध उन्नीस सौ चौदह से 1919 तक वैश्विक स्तर पर लड़ा गया युद्ध। रूस क्रांति 1917 में रूस ने अपने राजशाही को खत्म कर दिया और साम्यवाद को अपनाया।